हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे टाटा स्टील के बारे में। इसके अंदर एक ब्रेकआउट आता हुआ दिख रहा है। तो सबसे पहले तो आप वीडियो पूरा देखें फ्रेंड्स, इससे पहले भी मैंने इसके ऊपर वीडियो बनाया है। और आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक ज़रूर करें, अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को यार सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। ऐसे ही वीडियोस के लिए मैं डेली अच्छे खासे ब्रेकआउट जो है शेयर वो शेयर करता हूँ, जिसके अंदर शॉर्ट टर्म में ही अच्छा खासा एक रिटर्न मिल सकता है। तो आप मेरे चैनल के ऊपर विजिट ज़रूर करें और सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। डेली आप मेरे शॉर्ट वीडियो भी ज़रूर देखें, तीन शॉर्ट वीडियो डेली में डालता हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज इसका प्राइस एक सौ उन्नीस रुपये है और यहाँ पर अगर देखें तो एक अच्छा खासा वॉल्यूम पिछले समय में यहाँ पर दिख रहा है और तेज़ी का ट्रेंड अगर आप देखें तो क्लियरली यहाँ पर विजिबल है कि बना हुआ है। ये एक हायर हाई बना रहा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, और ये हायर लो भी बना रहा है। क्लियरली एक तेज़ी का चैनल इसके अंदर चल रहा है और अब नेक्स्ट हाई जो है ये अपने प्रीवियस हाई से ऊपर इसके अंदर बढ़ने की पूरी पूरी संभावना है। तो ये आज का कारोबार क्या चल रहा है ये आप देख सकते हैं कि करंट अभी देखें तो ग्यारह बज के आसपास हो रहे हैं। इसके अंदर दो करोड़ शेयर का वॉल्यूम अभी हो चुका है और ये इसका वीकली चार्ट है। इसके अंदर आप एक क्लियरली विजिबल है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो ऊपर का मैंने ट्रेंड लाइन बनाया है, जैसे कि ये लोअर हाई बना रहा था पिछले समय में। अब इसके अंदर देखें तो मैं थोड़ा सा जूम कर लूँ, यहाँ पर देखें तो एक ब्रेकआउट सा दिख आता हुआ दिख रहा है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि गोइंग फॉरवर्ड ये इसके अंदर एक अच्छा खासा ब्रेकआउट दिखेगा और सबसे पहले ये 140 तक जा सकता है आने वाले दिनों के अंदर, जो कि इसका प्रीवियस हाई है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो इसके अंदर अच्छा खासा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो है और कंपनी का फंडामेंटल तो काफ़ी बढ़िया है, इसलिए मैं फंडामेंटल की फ़िलहाल बात नहीं करूँगा। और यहाँ पर अगर मैं टारगेट की बात करूँ तो उसको आप ज़रूर नोट करके रखिए। यहाँ पर देखें तो करंट मार्केट प्राइस इसका एक सौ उन्नीस रुपये है, तो वन एक सौ उन्नीस रुपये का प्राइस। अब आप इसके अंदर दो स्टॉप लॉस ले सकते हैं। शॉर्ट टर्म का स्टॉप लॉस की मैं अगर बात करूँ तो एक सौ दस रुपये के आसपास का, मतलब कि नौ रुपये का रिस्क, और लॉन्गर टर्म की भी बात करूँ तो एक सौ दो रुपये के आसपास का स्टॉप लॉस ले सकते हैं। ये दोनों ही, एक शॉर्ट टर्म का स्टॉप लॉस, लॉन्ग टर्म का स्टॉप लॉस। और यहाँ पर हम बात करेंगे, मैं यहाँ पर फिलहाल तो शॉर्ट टर्म की बात कर रहा हूँ, तो इसके अंदर टारगेट जो अचीवेबल हो सकते हैं वो एक सौ बत्तीस से एक सौ चालीस रुपये। आप कभी भी चाहे इसके अंदर प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। मेटल सेक्टर के अंदर अभी अभी फिलहाल देखें तो अच्छा खासा मोमेंटम बना हुआ है, तो ये दोनों ही दोनों टारगेट इसके अंदर अचीवेबल हो सकते हैं। अगर 140 तक जब भी ये पहुंचेगा तब हम वापस से इसके अंदर रिव्यू लेंगे, और अगर इसको ये पार करेगा तो अब ये 160 तक जा सकता है, जो कि इसका प्रीवियस हाई है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो अच्छा है, केवल और केवल अगर मैं बात करूँ तो नाइन रुपीज़ का रिस्क है और रिवॉर्ड जो है वो कम से कम इसके अंदर ट्वेंटी रुपीज़ का मिल सकता है। तो बहुत बढ़िया शेयर है, अच्छी कंपनी है, इसके ऊपर नज़र ज़रूर बना कर रखिए। और फिर से मैं रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसके लाइक ज़रूर करें, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी इन्फॉर्मेशन ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के तक पहुँचे, इससे मुझे खुशी मिलेगी। मेरे चैनल को यार सब्सक्राइब तो ज़रूर कर ले ऐसे ही वीडियो के लिए। सो, और एक बार मेरे चैनल को आप विजिट ज़रूर करें, दूसरे video, previous video, recent video ज़रूर देखें। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ कि आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, उसके बाद ही कोई अकॉर्डिंगली डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। और ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाया है, मेरी तरफ से कोई भी बाई या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.